Modi ji की इतना बढ़िया काम की है जो मैं बहुत खुश हूँ। अरे एक एक कृपा और करे मोदी जी, हाथ जोड़ता हूँ मोदी जी से, एक बम ला के पूरा khori gaon के ऊपर गिरा दे, ना तो एक कृपा और करे दिल्ली जल बोर्ड से पानी लाए, उसमें जहर मिला के सबको बांट दे फ्री में।
तीसरी बार हम लोगों का मकान तोड़ रहा दिया ये। अब, अब मकान नहीं बनाए तो ये सारे मलबा और सारे ईटा उठा उठा के ले जा रहे हैं। ये कहाँ की नियम है?
अड़तालीस हजार सुप्रीम कोर्ट में मकान दिखाने, घूम फिर के पचास घर तोड़ते हैं दो हजार लिखवा देते हैं, अस्सी घर तोड़ते हैं तो पाँच हजार लिखवा देते हैं। घूम फिर के इन्हीं घरों को टारगेट बना रखा है इन्होंने।
हम हिंदू हैं तो हमको क्यों यहाँ से बेघर करा जा रहा है?
क्या चाहिए बताइए?
घर चाहिए, पानी चाहिए, सरकार पानी दे ढंग से। हम कहाँ सोएंगे रात को फिर? अब तोड़ ताड़ चलेगा सब।
रास्ते में ही सोते हो?
और
गर्मी लगती है?
गर्मी तो बहुत लगती है।
2022 में सबको घर पे छत मिलेंगे, ये सबको छत मिल रहे हैं, सब सफ़ेद हो गए, देख लो। अरे मोदी जी हमारे घर के छत दे रहे हैं, बाईस तो छोड़ो इक्कीस में हमारा छत दे रहे हैं, तीन तीन बार उजाड़ रहे हैं, दे रहे हैं, इसे तो आप देख ही रहे हो।
दोबारा बुलडोजर चले हैं?
तीसरी बार है बेटा, तीसरी बार है।
तीसरी बार चला है।
मेरे सारे बच्चे बर्बाद हो गए, मैं मतलब पूरी तरह से तहस नहस हो गई हूँ।
लाइट है यहाँ पर? लाइट है?
वो क्या जानेगा औलाद का दर्द, ये बता दो पहले।
पीने को पानी? स्कूल जाते हो?
नहीं।
khori gaon पे जिस तरीके से अत्याचार का पहाड़ टूट पड़ा है, मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा है, लगातार हम आपको स्टोरीज दिखा रहे हैं, ग्राउंड रिपोर्ट दिखा रहे हैं। आज एक बार फिर मैं khori gaon पहुंच गई हूं और जानने की कोशिश करेंगे कि कुछ प्रशासन से कोई मदद मिली, क्या हालात सुधरे हैं, क्या जो नई चीज़ें हुई हैं। लोग मेरे साथ काफ़ी काफ़ी सारे मौजूद हैं। सर आ, क्या नाम है आपका?
है जी, अमर सिंह है मेरा नाम तो बताओ।
क्या नाम क्या सर? आ, कुछ प्रशासन ने बातचीत करने की कोशिश की, क्योंकि लगातार हम लोग दिखा रहे हैं और भी न्यूज़ चैनल दिखा रहे हैं, कुछ प्रशासन
कुछ नहीं दिखाते हैं, सब अपने छुपा कर ले जाते हैं।
नहीं, प्रशासन
सर हमें तो बहुत मदद मिला, हमें बहुत मदद मिला, जो घर के तीन तीन बार घर टूट गया, इससे ज़्यादा मदद हमें क्या मिलेगा? यही मदद मिला हमें, तीन तीन बार घर टूटा है, छोटे छोटे बच्चे ला ला के यहाँ पे घर बनाए हैं, हमें तीन बार हमें घर तोड़ा गया, चौथा बार तोड़ा गया, मलबा उठा के ले जा रहे, इससे ज़्यादा मदद हमें क्या मिलेगा? मोदी जी कह रहे थे बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, कहाँ पढ़ाए हैं? कहाँ पढ़ाए आप ही बताओ, हम लोग कहाँ पढ़ाए? 2022 में सबको घर पे छत मिलेंगे, ये सबको छत मिल रहे हैं, सब सफ़ेद हो गए, देख लो, दिखाइए थोड़ा उधर भी दिखाइए, सारा सफ़ेद हो गया मैम। इससे ज़्यादा हम क्या करें? हम लोग दुखी हो गए इतना ज़्यादा, जो मोदी जी की इतना बढ़िया काम की है, जो मैं बहुत खुश हूँ। अरे एक एक कृपा और करे मोदी जी, हाथ जोड़ता हूँ मोदी जी से, एक बम ला के पूरा khori gaon के ऊपर गिरा दे, इससे ज़्यादा हमें कुछ नहीं चाहिए। एक उपकार और हमें करे मोदी जी, एक ही बार में पूरा साफ, आराम से बुलडोजर चलाओ, कोई लाशों के ऊपर कोई दिक्कत नहीं होगा।
फिर से फिर से बुलडोजर चले हैं यहाँ पे।
हाँ दोबारा चलाओ, वाले बम गिराए इतना बड़ा, बहुत बम देखता हूँ इंडिया के ऊपर है, बचे वो देश उड़ाता है, वो देश उड़ाता है, ये देश भी उड़ाए, हमारा पूरा khori gaon साफ करे और फिर बुलडोजर चलाए, कोई रोकने वाला नहीं होगा। हम लोग रोएंगे नहीं, गाएंगे, एक ही बार सोते रह जाएंगे। न तो एक कृपा और करे, दिल्ली जल बोर्ड से पानी लाए, उसमें जहर मिला के सबको बांट दे फ्री में। इससे ज़्यादा हम क्या कर सकता हूँ? इससे ज़्यादा हम बोलने का हमारा कोई औकात नहीं।
आज भी लेके गए कुछ?
क्या लेके गए? तो सब मलबा उठा के ले गए, आप देख ही रहे हो, सारा मलबा उठा के ले गए।
अच्छा, मल, मलबा भी उठा के ले।
ये तो देखते रहे मोदी जी हमारे घर का छत दे रहे हैं, बाईस तो छोड़ो इक्कीस में हमारा छत दे रहे हैं, तीन तीन बार उजाड़ रहे हैं, दे रहे हैं, इसे तो आप देख ही रहे हो। अब इससे ज़्यादा हम क्या कर सकता हूँ? बहुत ज़्यादा तरीके कर रहे हैं हमारे मोदी जी ने। सुप्रीम कोर्ट का वकील, ये सुप्रीम कोर्ट को तो कम से कम जांचना चाहिए, पूरा सर्वे कराना चाहिए कितने घर है, कितने लोग हैं, कब से रह रहे हैं, उसके बाद इसके बाद फैसला देना चाहिए। अंधा कानून है, इसी को बोलते हैं लोग अंधा कानून। अंधा कानून कुछ नहीं है मैम।
2022 में मोदी जी कहते थे कि एक भी ऐसा घर नहीं होगा जिसके पास पक्का मकान नहीं होगा। तस्वीरें आप साफ देख रहे हैं, मुझे कुछ बोलने की जरूरत नहीं है। आंटी जी, दोबारा बुलडोजर चले हैं, तीसरी बार चला है।
तीसरी बार है बेटा, तीसरी बार है। मेरे सारे बच्चे बर्बाद हो गए, मैं मतलब पूरी तरह से तहस नहस हो गई हूँ। मैं मरी नहीं रही हूँ, आपके सामने जिंदा खड़ी हूँ। और ये कुत्ते तब कहाँ गए, इनके कीड़े पड़ेंगे एक एक बिलांद के। मैं कहूँ कि नस्ल भी गारत हो जाए, अंधे कोड़ी पैदा हो ये पापी। मैं कहूँ कि ये कुत्ते की मौत ऐसे मरे कि ये भीख भी मांगे, इनको मौत भी मांगे तो मौत ना मिले। चाहे मैं कहूँ कि के आगे ना पीछे है, किसके लिए कर रहा है ये पाप की कमाई? सारे निर्बंसिया इकट्ठे हो रहे हैं पापी हैं।
अच्छा, आप आप अभी कह रही थी सर्वे हुआ है यहाँ पर, क्या कौन सा सर्वे?
बेटा सर्वे यहाँ हो चुका, दो तीन बार हो चुका है, रजिस्ट्रेशन यहाँ कॉलोनी का हो चुका है, है? और आप कह रहे हो सुप्रीम कोर्ट की पर्ची है, मोहर लगी हुई है सुप्रीम कोर्ट की।
फैमिली कार्ड सबको बना है यहाँ पे।
और पहले तो ये कहा था मोदी ने न्यूज़पेपर में कि जो रह रहा है उसका कब्जा है या पर्ची है या पावर टोनी है, उसको वही मकान दिया जाएगा, वो हटाया नहीं जाएगा। तो अब कहाँ गए वो नेम? ये पागल हो गया है क्या, टट्टी खाता है, है मरेगा ये, कहाँ मरेगा, कहाँ जगह मिलेगी इसे, ये बताओ पहले। है इत, इतना मैं कहूँ कि इंसान है या कि आसोलाद कोई है, इनको तरस दया रहम है या नहीं है?
कुत्ते को तो सूखा रोटी मिलता है और मोदी मोदी को और खट्टर सरकार को तो ये सूखा रोटी, उनका जो औलाद होगा ना उनका सूखा रोटी भी नहीं देगा किसी ने, उनकी औलाद कीड़े पड़ पड़ के मरेंगे।
है? ये तो देखना ऐसे मरेगा कि ऐसा पानी भी नसीब ना हो। सरकार को मैं कहूँ कि जितने भी नेता है इनके आसोलाद भी सारी मैं कहूँ कि नरक में जाए हरामजादे।
हम लोगों का ये तीसरा बार ये मकान तोड़ रहे, तीसरा बार, तीसरी बार हम लोगों का मकान तोड़ रहा दिया ये।
तीसरी बार।
अब अब मकान नहीं बनाए तो ये सारे मलबा और सारे ईटा उठा उठा के ले जा रहे।
अपनी बेटी बेटों की कब्र बनानी है ना उसने, अपने रिश्तेदारों की जितने गुजर लेके गए उनको बेटी बेटों की कब्र भी तो बनानी है, अपनी माँ बहन की।
ये कहाँ की नियम है? मोदी जी ने बोला था जहाँ झुग्गी वही मकान।
ना कोई बीमारी ऐसी बीमारी दे कुदरत, मैं तो कहती हूँ कि इलाज भी पैदा ना हो, समझे? हर तरह से इन कुदरत ने मैं कहूँ कि इतना कहर ढा रखा है, घूम फिर के आते हैं यही इनको। मैं कहूँ कि इसी कॉलोनी के यार और दामाद अच्छे लगते हैं, बेटियों को ब्याने देने यहीं आ जाते हैं। चार बार तोड़ चुके हैं ये, और कहते हैं कि अड़तालीस हजार सुप्रीम कोर्ट में मकान दिखाने, घूम फिर के पचास घर तोड़ते हैं दो हजार लिखवा देते हैं, अस्सी घर तोड़ते हैं तो पाँच हजार लिखवा देते हैं।
अच्छा।
घूम फिर के इन्हीं घरों को टारगेट बना रखा है इन्होंने। अब ये तीसरी बार तोड़ा है, फिर दिखा देंगे और सुप्रीम कोर्ट में इसी को अड़तालीस हजार दिखा देना इन्होंने।
अच्छा, मतलब अच्छा, मतलब घुमा फिरा करके आ, कुछ ही।
हैं बेटा ये तीसरी बार। अब और दूसरी चीज मैं बता दूं, नीचे जाके दिखा देंगे अगर इनमें दम है, इनकी माँ का दूध पिया तो नीचे जाके अगर एक भी जिंदा आ जाए इनमें से वापस, समझे?
तो घुमा फिरा करके जो कुछ मकान है इस एरिया में वही तोड़े जा रहे हैं लगातार।
इन्हीं को तोड़ते हैं और किसी को नहीं। ये इस खौरी गांव के नहीं है,
आ, आंटी जी इसी इसी एरिया को क्यों तोड़ा जा रहा है? आंटी बता रही हैं कि बार बार इसी घरों को तोड़ा जा रहा है।
अरे ये तो आप बोले ना मोदी को कि यही यही क्यों टारगेट है?
ये तो हम लोग नहीं जानते ना। हम्म,
यहाँ पे भी तो गरीबी इंसान रह रहे हैं।
हम्म,
कैसे कैसे हमने अपना प्लॉट बनाया, आज मेरी नींव तक निकाल के ले गए उस कमरे की, लोहा गार्डर सब ले गए हमारा, कुछ नहीं छोड़ा हमारा।
अच्छा, आपका भी था?
नहीं छोड़ा, सारा प्लान कर।
आपका घर भी था?
हाँ मेरा घर भी इधर ही है,
अब बेटी बेटाओं को तो
अच्छा,
कुछ भी नहीं छोड़ा, सब ले गए उठा के। तो क्या करेंगे लोहा गार्डर को भी ले जाके हमारे,
मतलब मलबा भी नहीं छोड़ रहे।
कुछ भी नहीं छोड़ रहे, हमारा सामान तक ले गए।
ऐसे हमारा देश का गृह मंत्री बोलता है कि हम पाकिस्तान से जो भी नागरिक हिंदू आते हैं उनको हम हिंदुस्तानी नागरिकता देंगे।
जी। जी। नागरिकता।
वो गृह मंत्री ये समझ ले कि हम कहाँ के नागरिकता हैं, हम पाकिस्तान से हैं या हम बांग्लादेश से हैं, हम हिंदू हैं, हम क्या हैं?
पता नहीं ये कौन से दिए नरक। धरती
हम हिंदू हैं तो हमको क्यों यहाँ से बेघर करा जा रहा है? वहाँ के हिंदू को तो यहाँ आप जगह दे रहे हैं और हमको कहाँ बेघर कर रहे हैं? हमको कहाँ भेजना उनको? हमको भेज कहाँ रहे हैं? वहाँ बाहर से जो आ रहे हैं उनको तो तुम जगह दे रहे हो हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान के हिंदुओं को कहाँ जगह दे रहे हो? हमको तो वो जगह दीजिए कि जहाँ हमको बसना है। हमारे गृह मंत्री जी बोलते हैं और हमारा देश का संविधान कहता है कि भाई जो लोग यहाँ के नागरिक हैं वो यहीं रहें। अब हमको तो यही पता नहीं कि हमको रहना कहाँ, हमको तो बेघर करा जा रहा है, तो हम बेघर हो चुके हैं। हमारे यही सेंटर से भी यही उम्मीद है कि हमको आप कुछ ना कुछ हमारा साधन करिए, या तो हमको साधन बनाइए। तीन बार हमारा तोड़ चुके हैं, अब हम करें तो क्या, कोरोना काल से हम बेरोज़गार बैठे हुए हैं, हमारे पास नौकरियां नहीं हैं, हम लोग अपने बीवी बच्चे कैसे पालें कोरोना काल में, ये हम लोग जानते हैं।
सर, मोदी जी कहते थे 2022 तक हिंदुस्तान में एक भी ऐसा घर नहीं रहेगा, लेकिन फिर मोदी जी ऐसा करते हैं।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
चलिए मोदी जी नहीं कर रहे, लेकिन उनके प्रदेश के मुख्यमंत्री तो ऐसा कर रहे हैं, तो उनको कोई सुनवाई तो करनी चाहिए।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। उनका कहना था कि भाई हम 2022 में सबको घर देंगे, लेकिन 2022 तो तक तो उन्हें कुछ अभी तो कुछ ऐसा कुछ दिख रहा है, दिख नहीं रहा कि उनको कुछ देंगे। तो ये तो हमारा ही घर उजाड़ दिया, दो सौ, दो हज़ार बाईस से पहले उजाड़ दिया, तो कहाँ देंगे, किसको देंगे? जो लोग बाहर से आ रहे हैं उनको देंगे या जो लोग आने वाले हैं उनको देंगे? हमको तो देंगे नहीं, हमको तो उजाड़ दिया, हमारा भी था तो हमें तो उजाड़ दिया, तो हमें उजाड़ के उन लोगों को देना है जो बाहर से आए हुए हैं, और या
आपका भी घर था यहाँ पर।
यहाँ पे तो कोठियाँ बनेंगी ना होटल के लिए, बिजनेस करेंगे।
फिर किसको देंगे? हम ये नहीं समझ पाए मोदी जी किसको देंगे।
अब कह रहे हैं दो हजार, दो लाख रुपया गज की जमीन पे बैठे हो। अब ये बताओ दो हजार लोग, बड़े बड़े लोगों को तो दो लाख रुपया गज में दे दोगे, हैं? गुजरों ने तो हमें दो ढाई लाख रुपया गज में बेची, उन्होंने तो बसाया, सरकार का काम किया ना, सरकार का काम था ना लोगों को बिजली पानी देना, बसाना, जो दिल्ली में रह रहे हैं, काम कर रहे हैं मजदूर लोग। क्या ये बिल्डिंग जो है मोदी बनाता है या योगी बनाता है या खट्टर बनाता है? या गाड़ी चलाते हैं, झाड़ू पोछा करते, सारे वही गरीब गरबा लोग हैं। हैं, घूम फिर के इन्हीं को मसल देते हैं, इन्हीं को मसल देते हैं। एक इंसान है क्या ये पशु है?
लोगों में गुस्सा बहुत है, छोटे-छोटे बच्चे भी यहाँ हैं। बेटा क्या नाम है आपका?
रूबी।
बेटा कैसे रह रहे हो, क्या परेशानी आ रही है, कैमरे पे बताओ मोदी जी को।
ना तो लाइट है ना पानी है।
बताइए, बताइए।
वो अंधा गूंगा बहरा मोदी वो क्या सुनेगा, वो क्या जानेगा
बिना लाइट है यहाँ पर? लाइट है?
नहीं।
औलाद का दर्द, ये बता दो
पीने को पानी?
नहीं।
पहले।
स्कूल जाते हो?
नहीं।
और भी, और भी बच्चे हैं, ये भी है। बेटा क्या नाम है आपका?
इरफान।
इरफान। इरफान, लाइट है?
नहीं।
लाइट नहीं है। कैसा लग रहा है लाइट नहीं है? सरकार कहती थी कि लाइट देंगे, बिजली देंगे, पानी देंगे। कैमरे पर सरकार से बोलिए कुछ, जो आपको मांगना है वो मांगिए।
क्या चाहिए आपको?
क्या चाहिए बताइए,
घर चाहिए, पानी चाहिए, सरकार पानी दे ढंग से।
जहाँ सर, जहाँ घर बसाया भाई हमको घर चाहिए।
मकान तोड़ दिया आपका, घर तोड़ दिया आपका।
और
कहिए कैमरे पे क्या चाहते हैं अपने घर के लिए?
हम कहाँ सोएंगे रात को फिर, अब तोड़ ताड़ के लेगा सब।
अब रास्ते, रास्ते में ही सोते हो?
और
गर्मी लगती है?
गर्मी तो बहुत लगती है। अब तो ईंट भी नहीं है वो।
हालात और स्थिति जो है वो बद से बदतर है। पिछली बार भी बता चुकी हूँ, लगातार स्टोरी कवर कर रही हूँ। दिल्ली से 40 किलोमीटर यहाँ पर आकर के जो हालात देख रही हूँ आंखों से, वो बहुत ही ज़्यादा संगीन है। मतलब कह सकते हैं कि मतलब आ, आत्मा रो जाती है, क्योंकि 21वीं सदी में इस तरीके से लोग यहाँ पर रह रहे हैं। सरकार बहुत बहुत बड़े बड़े वादे करती थी, कम से कम पक्के घर नहीं दे पाई तो कम से कम जो पक्के घर बने हुए थे उसे तो कम से कम ना उजाड़ती। सुप्रीम कोर्ट का आदेश मैं मान सकती हूँ, सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की आंख बंद करके इन सारे घर, घरों को उजाड़ देगी? ये देखिए, चारों तरफ देखिए, सिर्फ ईंटें ही ईंट, मलबा ही मलबा है और कुछ बचा ही नहीं है। एक ही घर पर बार बार बुलडोजर चल रहा है। सामने आपको दिखेगा कि 5 स्टार होटल्स हैं, सामने 5 स्टार होटल्स हैं, आपको दिख रहा होगा, ठीक है। कुछ नहीं बोलना चाहूंगी इनके बारे में, बस देख लीजिए कि सामने 5 स्टार होटल है और यहाँ पर एक ऐसे लोग रहते थे जो अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश थे, बच्चे पाल रहे थे, हंसी खुशी हंसी खुशी ज़िंदगी चल रही थी। लेकिन उसके बाद अचानक से आ, ये अवैध करार हो गया, इस पर कब्जा हो गया और इसको तोड़ दिया गया। मैं सरकार से यही विनती करती करना चाहूँगी कि सरकार देख रही है कहीं ना कहीं, ऐसा नहीं है कि सरकार को ये सब नहीं दिख रहा, सरकार को इनकी मुश्किलें दिख रही हैं, इनके आंसू दिख रहे हैं। अगर ये अवैध है तो सरकार इन्हें खुद अपने पैसों से जिनकी जिनकी इनकी पूंजीपति पूंजी लगी है उससे अपने घर बना कर दे, इनको रहने का ठिकाना दे, इनके बच्चों को पढ़ाई दे, खाने का खाने का खाना दे, पीने के लिए साफ पानी दे। कैमरामैन ताबिश अली के साथ पुनमुन रहमान।